हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल the AVZ ACADEMY में। प्यारे बच्चों, अगर आप Nios ओपन बोर्ड के 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स हैं, सब्जेक्ट लिया है हिस्ट्री, जिसका पेपर कोड है 315, और अगर आप एग्जाम देने वाले हैं Nios ओपन बोर्ड से अक्टूबर सन 2024 के अंदर या फिर अप्रैल सन 2025 में, और सब्जेक्ट अगर आप लोगों का इतिहास है, हिस्ट्री है, और इस सब्जेक्ट में आप अच्छे नंबरों से पास होना चाहते हैं, अच्छे मार्क्स लेकर आना चाहते हैं, अच्छी परसेंटेज लेकर आना चाहते हैं, तो प्यारे बच्चों आप लोगों को आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप लोग जो हैं इतिहास का जो हिस्ट्री का पेपर होता है उसको कैसे सॉल्व करेंगे। पेपर सॉल्व करते समय बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसी गलती करते हैं जिनकी वजह से उनका जो पेपर है वो छूट जाता है और लास्ट में एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर निकलने के बाद बोलते हैं कि हमारा 15 नंबर का पेपर छूट गया, हमारा 20 नंबर का पेपर छूट गया, हमने ये क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया, हमें ये क्वेश्चन आता था, और जो है रिजल्ट भी उनका उनके मन मुताबिक नहीं आता है। तो ऐसी गलती आप लोग ना करें, आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन मिस ना हो, ना छूटे। और आप सभी स्टूडेंट्स अगर 80, 85, 90% तक जो है वो लेकर आना चाहते हैं तो इन बातों का आप लोगों को खास ख्याल रखना है, जिन्हें मैं आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। यहां पर आप देख पाएंगे मेरे पास हिस्ट्री का ओरिजिनल पेपर है और ये Nios ओपन बोर्ड का अप्रैल सन 2024 का पेपर है। तो मैं आप लोगों को न्यू क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग बताऊंगा कि आप जो है अपना हिस्ट्री का पेपर जो है किस तरीके से देंगे और किन-किन गलतियों को आप लोगों को नहीं करना है। तो जब आप लोगों को ये पेपर मिल जाएगा, इससे पहले आप लोगों को OMR sheet भरने के लिए दिया जाएगा 15 मिनट। OMR sheet भरने के बाद अपना नाम, enrolment number, centre, father's name, जब सब कुछ आप भर देंगे उस 15 मिनट में, तो उसके बाद आप लोगों को एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा और इस क्वेश्चन पेपर को पढ़ने का टाइम आप लोगों को 15 मिनट्स दिया जाएगा, 15 मिनट दिया जाएगा और उसके बाद आप लोगों को आंसर शीट जो है प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को जो करना क्या है कि जैसे ही आप लोगों के पास ये क्वेश्चन पेपर आ जाए तो आप लोगों को इस क्वेश्चन पेपर को पीछे पलट लेना है और इस तरीके से पहला जो है पेज पलट के देखना है कि भाई किस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों के पूछे गए हैं। जैसे ही आप पहला पेज पलटेंगे तो यहां पर आप लोगों को मैप दिखाई देगा। यहां पर आप देख पाएंगे कुछ क्वेश्चंस हैं। यहां पर ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2 करके आपको देखने को मिलेगा।
ऑप्शन सेकंड है जिसमें आपको बता रखा है कि भारत में संस्कृति, ये ऑप्शन सेकंड वाला क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर सकते हैं, 14 मार्क्स का होता है। या फिर आप जो है ऑप्शन वन की तरफ जा सकते हैं, एक पेज आपको और पलटना है। यहां आप देख पाएंगे भारत में राज्यों का विकास, तो यहां पर जो है आप ऑप्शन वन की तरफ अगर आप जाएंगे तो आपको आसान क्वेश्चन मिलेंगे, आपके पढ़े हुए क्वेश्चन मिलेंगे। क्वेश्चंस मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं, ये देखिए क्वेश्चन है, राजतंत्रीय तथा गणराज्य महाजनपदों के बीच किन्हीं दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए। या फिर आप इस क्वेश्चन का अथवा वाला सॉल्व कर सकते हैं, सल्तनत कालीन शाही दरबार की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो ऑप्शन वन या ऑप्शन टू यानी कि अथवा वाला भी आप कर सकते हैं। इसके आपको मार्क्स मिलेंगे फोर, यानी कि चार नंबर का ये क्वेश्चन है। अगर आपको लगता है कि इन दोनों क्वेश्चन में से कोई आता है तो आप यहां पर नंबर डाल सकते हैं कि भाई मुझे पहले नंबर पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। उसके बाद यहां पर आप देख पाएंगे पीछे जब पलटेंगे तो पीछे वाले क्वेश्चन का ही दे रखा है। ये क्वेश्चन कितने नंबर में पूछा गया, दस नंबर में, यानी कि फोर्टीन मार्क्स तो आपके ऐसे ही आ गए। और ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत इजी होंगे। यहां पर देखिए क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य में राज्य के स्वरूप की व्याख्या कीजिए, या फिर इसका अथवा सॉल्व कर सकते हैं। भारत में अपने शासन को वेद बनाने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा अपनाए गए उपायों की व्याख्या कीजिए। तो प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों को बताना यह चाह रहा हूं कि आपको पेपर पीछे से स्टार्ट करना है ताकि आप लोगों को ज्यादा मार्क्स वाले क्वेश्चंस जो है सॉल्व करने का मौका मिले। क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि भाई पहले जो है वो स्टार्टिंग करते हैं यहां से, ठीक है, ये देखिए वो ऐसे पलटते हैं और दो दो नंबर वाले क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर देते हैं। पूरा का पूरा टाइम जो है दो चार दो चार में लगा देते हैं। और पीछे के जो बड़े क्वेश्चन होते हैं, ये देखिए दस दस नंबर वाले, यहां पर आपको दस नंबर का क्वेश्चन मिलेगा, ये आपको दस नंबर का क्वेश्चन मिलेगा, ये भी आपको दस नंबर का मिलेगा, ये भी आपको दस नंबर का मिलेगा, ठीक है। और ये देखिए ये भी आपको दस नंबर का मिलेगा, ये भी दस नंबर का है। तो ये सारे सारे क्वेश्चंस जो हैं जो आपको दस दस नंबर के मिलेंगे, फोर फोर मार्क्स के मिलेंगे, चार नंबर के मिलेंगे। सबसे पहले आप लोगों को वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जिसके मार्क्स ज्यादा होते हैं। आप दो नंबर और एक नंबर के पीछे मत पड़िए, आपको पास होना है, ना कि सारे क्वेश्चंस जो हैं वो अटेम्प्ट करने हैं। जो दो नंबर वाले हैं उसको भी कीजिए, लेकिन वो करना है लास्ट में, ताकि अगर आप लोगों के पास टाइम की कमी हो, आपका कोई क्वेश्चन छूटे तो वो दो नंबर वाला छूटे, चार नंबर वाला छूटे, दस नंबर वाला, अगर दो क्वेश्चन भी आपने छोड़ दिया तो टोटल हो गए आपके कितने, बीस नंबर। दो क्वेश्चन छोड़ेंगे तो आपके बीस नंबर का जो है आपका नुकसान हो जाएगा।
उस वहीं दूसरी ओर अगर आप दो दो नंबर वाले अगर पांच क्वेश्चन भी अगर आपने छोड़ दिए तो भी आपका केवल दस नंबर का नुकसान हो रहा है। तो आपको इस तरह से कैलकुलेशन करनी है। तो याद रखें, जब भी आप अपने एग्जामिनेशन सेंटर पर जाएं तो आपको जो है सबसे पहले ये देखना है कि आपको बड़े नंबर जो छह नंबर के हैं, जो दस नंबर के हैं, जो फोर मार्क्स के जो क्वेश्चंस हैं, चार नंबर के जो क्वेश्चंस हैं, उनमें से आपको कितने आते हैं और आपको जो है वो सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। अच्छा, दूसरा सवाल ये होता है कि भाई उन लोग बच्चों की जो है राइटिंग और स्पीड जो है वो बहुत कम होती है और जो है पेपर लास्ट में छूट ही जाता है। तो ऐसे स्टूडेंट्स क्या करें जिनकी राइटिंग अच्छी नहीं है या फिर जो है उनकी स्पीड नहीं है, वो क्या करें, वो कैसे पूरा पेपर अटेम्प्ट करेंगे। तो मैं उसका भी आपको एग्जाम एक तरीका बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए, ये आंसर शीट है और बचपन में आपने खूब सारे ये शीट खरीदे होंगे स्कूल वगैरह में या फिर आपको स्कूल में पेपर के लिए दिया गया होगा। ये हॉरिजेंटल शीट नहीं है, ये वर्टिकल शीट है। ये देखिए, ये खड़ी शीट है जो आपको नॉर्मली दुकानों से मिल जाती है। तो इस शीट को आपको परचेज नहीं करना है, इस शीट पर आपको आंसर लिखने की प्रैक्टिस नहीं करनी है। आपको परचेज करना है ये, ये देखिए, ये लेटी हुई शीट है। ये देखिए, ये लंबाई में नहीं है, चौड़ाई में है, ठीक है। तो ये चौड़ाई वाली जो सीट है वो आपको मार्केट से परचेज करनी है। उसके बाद आपको इस पर प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि Nios ओपन बोर्ड आपको इस तरह की शीट देगा पेपर सॉल्व करने के लिए, ना कि इस तरह की शीट देगा। तो अगर आप इस पर इसको परचेज कर लें, एक रुपए की एक शीट आती है, इसको परचेज कर लें। उसके बाद जो है इस तरह का जो पेपर होता है, Nios ओपन बोर्ड का जो पेपर होता है, रियल पेपर होता है, वो आप लोगों को हमारे पास से मिल जाएगा। और साथ ही साथ आप लोगों को जो है मैं बता दूं, हिस्ट्री है, इंग्लिश है, हिंदी है, जो भी आपका सब्जेक्ट है उन सभी के हमने एग्जाम नोट्स बना रखे हैं, ठीक है। ये जितना भी पेपर है सबके आंसर, सबके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आपको क्या याद करना है, क्या याद नहीं करना, सब कुछ हमने एग्जाम नोट्स में दे रखा है, आपको उसका पीडीएफ मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, हमारे द्वारा दिए गए उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को याद करना है। उसके बाद आपको इस तरह के आंसर शीट लेनी है और उस पर प्रैक्टिस करके देखना है, ठीक है। ऐसा अगर आप केवल हफ्ता भर भी कर लेंगे, तीन दिन तक भी अगर आप मेरे द्वारा दिए गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इस तरह की शीट पर लिखकर अपने एग्जाम की प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत अच्छी आपकी जो है तैयारी हो जाएगी। और जब आपके सामने इस तरह का पेपर आएगा तो भाई सारे क्वेश्चंस तो मैंने आपको दे रखे होंगे, ठीक है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको बता रखे होंगे, तो आपको लगेगा भाई ये सब कुछ तो हमारा पढ़ा हुआ है। फटाफट आप जो है वो शीट लेंगे और उसको जो है तीन घंटे का पेपर आप दो घंटे में करके सेंटर से बाहर आ जाएंगे। तो बहुत ज्यादा फायदा आपका होने वाला है। शीट ले लें, इस तरह की शीट ले लें, वहां पर प्रैक्टिस करें और इस तरह के जो है क्वेश्चंस पेपर आपको मैंने जैसे कि बताया कि नोट्स में मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी बताऊंगा, साथ ही साथ जो आपको पीडीएफ मिलेगा उसके अंदर सिलेबस भी होगा, साथ में साथ आपका प्रीवियस ईयर का पेपर, exam notes, important questions, एक्सपर्ट टीचर द्वारा बताए गए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सब कुछ आपको मिल जाएगा। बस आपको करना यह है कि दो तीन बातों का आपको ध्यान रखना है। पहला तो आप लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर बड़े बड़े क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। दूसरा, रोज प्रैक्टिस करनी है इस तरह की शीट पर। और जब भी आप अपने एग्जाम सेंटर पर जाएं तो भाई आपका जो आईडी कार्ड होता है वो जरूर लेकर जाएं। आधार कार्ड या पैन कार्ड दोनों में से कोई एक चीज लेकर जाएं ताकि आपको आधार मतलब सेंटर पर किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। ठीक है, एडमिट कार्ड आपको ले लेना है, आई कार्ड ले लेना है, साथ में आपको कोई एक पहचान पत्र या फिर पैन कार्ड या आधार कार्ड, आधार कार्ड सबके पास होता है तो वो ले लें और अपना एग्जाम अच्छे से दें, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। और अगर आपको फिर भी किसी तरह की कोई सब्जेक्ट में कोई दिक्कत है तो मैं आपको बताऊं कि भाई हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है NIOS ओपन बोर्ड के बच्चों के लिए। वीडियो उसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप का, आप उसको ज्वाइन कर लें। वहां पर भी मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस तरह के जो है वो भेजता रहता हूं ताकि बच्चों की प्रैक्टिस अच्छे से होती रहे। तो आप जो है हमारे WhatsApp group, Telegram channel, Instagram, Facebook, जितने भी हमने ग्रुप बना रखे हैं NIOS ओपन बोर्ड के बच्चों के लिए, आप उसे ज्वाइन कर लें और जो है अपने एग्जाम की तैयारी शुरू कर दें। और हिस्ट्री का पेपर बहुत आसान आता है उन बच्चों के लिए जिन्होंने अच्छे से तैयारी की है, जिन्होंने मेरी बातों को फॉलो किया है, वो जो है आराम से पेपर को अटेम्प्ट कर पाएंगे। और प्यारे बच्चों, ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो पहली बार एग्जाम देंगे, तो ऐसे बच्चों के लिए मैंने एक खास वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। उसमें मैंने बताया है कि किस तरीके से जो है NIOS ओपन बोर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं वो पेपर देते समय किन किन बातों का खास ख्याल रखेंगे। और ऐसे स्टूडेंट जिनको कुछ भी पेपर में नहीं आता वो भी पूरा पेपर कैसे भरेंगे उस पर मैंने अलग से वीडियो बनाई है। जिन बच्चों ने वीडियो नहीं देखी वो वीडियो जो है देख लें और अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से शुरू कर दें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching my video.